नमस्कार, स्वागत है आपका और आप देख रहे हैं अपना यूट्यूब चैनल remake edupath. आज हम लोग इस वीडियो के माध्यम से pradhan shikshak d.el.ed syllabus की यूनिट 3 के सेट नंबर 7 को देखेंगे और सेट नंबर 7 में नैतिक विकास और बच्चे, सही गलत की अवधारणा, जीन पियाजे और कोहलबर्ग के सिद्धांत देखेंगे और इन जीन पियाजे और कोहलबर्ग के सिद्धांत के आधार पर नैतिक विकास और बच्चों के समझ और उससे उनके विकास से संबंधित बातों को और उससे संबंधित प्रश्नों को देखेंगे। तो आइए इस वीडियो को शुरू करते हैं और देखते हैं कि पहला प्रश्न हमारे सामने क्या है। जीन पियाजे ने संज्ञानात्मक विकास को कितनी अवस्थाओं में बांटा? 2, 4, 6, 8 या उपरोक्त में से कोई नहीं या एक से अधिक। तो देखते हैं इसका उत्तर क्या है। इसका उत्तर है आपका बी, यानी 4। यानी जीन पियाजे ने संज्ञानात्मक विकास को आपको 4 अवस्थाओं में बांटा। ये हमें यहाँ एक जानकारी यहाँ जरूर मिल गई कि संज्ञानात्मक विकास, संज्ञानात्मक विकास के सिद्धांत किसने दिया था? जीन पियाजे ने दिया था। तो आइए देख लेते हैं जीन पियाजे के बारे में थोड़ा डिटेल देख लेते हैं क्या है। जीन पियाजे, जीन पियाजे का जो जन्म हुआ था वो 9 अगस्त 1896 को हुआ था और उनकी मृत्यु जब हुई थी 16 दिसंबर सितंबर 1980 को हुई थी। ये स्विट्जरलैंड के एक मनोवैज्ञानिक थे और इन्होंने कॉग्निटिव डेवलपमेंट का थ्योरी दिया था, यानी संज्ञानात्मक विकास का सिद्धांत दिया था और नैतिक विकास का सिद्धांत भी जीन पियाजे ने दिया था। आइए आप देखते हैं अगला प्रश्न। प्रश्न देखने से पहले जो प्रश्न का जो मूल बात था उस चीज को देख लेते हैं, यानी संज्ञानात्मक विकास की अवस्था। जीन पियाजे के अनुसार संज्ञानात्मक विकास की पहली अवस्था है संवेदी पेशीय अवस्था, ये जन्म से 2 वर्ष तक होती है। पूर्व संक्रियात्मक अवस्था ये दूसरी आपको उस संज्ञानात्मक विकास की अवस्था है, इस यह 2 वर्ष से 7 वर्ष होता है। मूर्त संक्रियात्मक अवस्था इसको आपको कंक्रीट ऑपरेशनल इसको कहते हैं, यानी 7 वर्ष से 12 वर्ष। अमूर्त संक्रियात्मक अवस्था यह 12 वर्ष से 15 वर्ष। ये आपको 4 संक्रियात्मक अवस्थाएं हैं किसकी? आपको जीन पियाजे के संज्ञानात्मक विकास की, संवेदी पेशीय, पूर्व संक्रियात्मक, मूर्त संक्रियात्मक और अमूर्त संक्रियात्मक। ये आपको जन्म से लेकर 15 वर्ष तक के आपको इस वर्ष के और इस काल में इन्होंने इस चीज को इन्होंने बांटा है। चलिए आगे देखते हैं। प्रारंभ में बालक नैतिकता से संबंधित व्यवहार को सीखता है। कैसे? पुरस्कार से, दंड से, निंदा से, प्रशंसा से। तो बच्चे जो है इन सभी से, यानी बालकों में नैतिकता संबंधी व्यवहार आपको डेवलप होता है, यानी पुरस्कार से भी सीखता है, दंड से, निंदा से, प्रशंसा, सभी से सीखता है। और ये सभी कारक हैं। आप कहते हैं दंड, यह भी एक कारक है। अब बालक में नैतिकता का विकास उसकी ज्ञान, शक्ति, विवेक के विकास पर निर्भर करता है। क्लियर है? चलिए आगे देखते हैं नैतिक विकास के कितने चरण हैं, 2, 3, 4, 5 या एक से अधिक, या उनमें से कोई नहीं। तो नैतिक विकास के जो चरण हैं वो है आपको 2। वो कौन कौन से चरण हैं? नैतिक व्यवहार का विकास और नैतिक अवधारणा का विकास। क्लियर है? चलिए आगे देखते हैं। जीन पियाजे ने, अभी हम जो नैतिक विकास के सिद्धांत के बारे में जो देख रहे हैं ये जीन पियाजे के आपके सिद्धांत के आधार पर देख रहे हैं और जीन पियाजे की विचारधारा के आधार पर देख रहे हैं। आगे हम कोहलबर्ग को देखेंगे। अभी हम जीन पियाजे, अभी जो चरण हमने नैतिक विकास के 2 चरण देखे वो जीन पियाजे के आधार पर देखे। यहाँ प्रश्न हमारे सामने है, जीन पियाजे ने संज्ञानात्मक विकास की प्रक्रिया में मुख्यतः कितनी बातों को महत्वपूर्ण बताया? किसने? संज्ञानात्मक विकास की प्रक्रिया में मुख्यतः।
दो, तीन, चार, पांच। तो यहाँ क्या है? है दो। कौन कौन से? संगठन और अनुकूलन। क्लियर है? चलिए आगे देखते हैं। नैतिकता का विकास बालक में होता है, जन्म से, परिवार से, माता पिता के संपर्क से, वातावरण के संपर्क में आने से, उपरोक्त में से कोई नहीं या एक से अधिक। कब प्रश्न ये कह रहा है कि बच्चों में नैतिकता का विकास जो होता है वो कहाँ से होता है और कहाँ से होता है? तो यहाँ ये है, ये डी, वातावरण के संपर्क में आने से बच्चों में नैतिकता का विकास होता है। ये जन्म से नहीं रहता है ना कि परिवार से, यानी बच्चों में नैतिकता का परिवार से मिलता है, संपर्क से मिलता है, लेकिन सबसे सुटेबल और आपको व्यवस्थित और आपको प्राथमिकता के आधार पर देखा जाए इन दोनों में से, तो वातावरण के संपर्क में आने से बच्चों में नैतिकता का विकास होता है। अगर ये यह नहीं रहता तो हम इन दोनों में से कोई एक डिसाइड करते। चलिए आगे बढ़ते हैं, देखते हैं। पियाजे के सिद्धांत के अनुसार निम्न में से क्या व्यक्ति के संज्ञानात्मक विकास को प्रभावित नहीं करेगा? भाषा, सामाजिक अनुभव, क्रियाकलाप, परिपक्वन। इनमें से ऐसा क्या है जो बच्चों के संज्ञानात्मक विकास को प्रभावित नहीं करेगा? किसको? बच्चों के संज्ञानात्मक विकास को। तो इसमें भाषा जो है ये बच्चों के संज्ञानात्मक विकास को प्रभावित नहीं करता है। क्लियर है? चलिए आगे देखते हैं अगला प्रश्न क्या है। अगला प्रश्न हमारे सामने है, विकासात्मक मनोविज्ञान का जनक किसे कहा जाता है? विकासात्मक मनोविज्ञान का जनक जो है आपको जीन पियाजे, क्रो एंड क्रो, कोहलबर्ग, एरिक्सन। तो विकासात्मक मनोविज्ञान, इस चीज को देखना है। डेवलपमेंटल आपको साइकोलॉजी यानी विकासात्मक मनोविज्ञान का जनक जो कहा जाता है वो जीन पियाजे को कहा जाता है। चलिए आगे देखते हैं, विकासात्मक मनोविज्ञान के अंतर्गत किसका अध्ययन किया जाता है। अभी हम लोगों ने जाना कि विकासात्मक मनोविज्ञान का जनक कौन है, जीन पियाजे है, लेकिन और इसके अंदर जो है किस चीज को अध्ययन किया जाता है? गर्भावस्था से वृद्धावस्था का, शैशवावस्था से बाल्यावस्था का, बाल्यावस्था से किशोरावस्था का, किशोरावस्था से प्रौढ़ावस्था का। तो किसका अध्ययन किया जाता है? इसमें किया जाता है गर्भावस्था से वृद्धावस्था तक। क्लियर है? चलिए आगे देखते हैं, बच्चे अपनी समझ से विश्व की परिकल्पना करते हैं। यह एक कथन है और यह बहुत महत्वपूर्ण कथन है। बच्चे अपनी समझ से विश्व की परिकल्पना करते हैं। कथन किसका है? यह कथन है आपको जीन पियाजे का। जीन पियाजे ने कहा था कि बच्चे जो है ना अपनी समझ से क्या करते हैं, विश्व की परिकल्पना करते हैं। चलिए आगे देखते हैं, पियाजे के अनुसार विकास की पहली अवस्था जन्म से दो वर्ष, हमने अभी अवस्था पढ़ा था वो पहले के दौरान बच्चा सबसे बेहतर सीखता है। कैसे? अमूर्त तरीके से चिंतन द्वारा, इंद्रियों के प्रयोग द्वारा, निष्क्रिय शब्दों को समझने के द्वारा, भाषा के नए अर्जित ज्ञान के अनुप्रयोग द्वारा, या उपरोक्त में से कोई नहीं, एक से अधिक। तो बच्चा जो है, जो अपने प्रारंभिक अवस्था में जो है जन्म से दो वर्ष के दौरान बच्चा सबसे बेहतर तरीका सीखता है किससे? इंद्रियों के प्रयोग द्वारा। किसके द्वारा? इंद्रियों के प्रयोग द्वारा। और ये किस किसने के अनुसार है? पियाजे ने कहा था कि जो जन्म से दो वर्ष तक बच्चे जो हैं इंद्रियों के प्रयोग द्वारा सबसे बेहतर तरीके से सीखता है। आगे देखते हैं, जॉन पियाजे ने अपनी पुस्तक the moral judgmental judgement of the child उन्नीस सौ बत्तीस में प्रकाशित हुई थी। यहाँ एक चीज हमें ध्यान में आ गया और एक इस प्रश्न में हमें एक प्रश्न बन गया कि जीन पियाजे ने एक पुस्तक लिखी थी जिसका नाम था the moral judgmental of जजमेंट ऑफ चाइल्ड, ऐसे भी ये प्रश्न पूछ सकता है, the moral judgement of child किसका, किसकी रचना है, के लेखक कौन है, तो जीन पियाजे। यहाँ रखना है, ये 1932 में ये आपको प्रकाशित हुई थी। में कितने वर्ष के बच्चों को गैर नैतिक बताया है, एक नैतिक नहीं गैर नैतिक बताया है, कौन से पुस्तक में, the moral judgement of child. 2, 3, 4, 5, ये उपरोक्त में से कोई नहीं, एक से अधिक। तो यहाँ जो है डी, यानी 5 वर्ष तक के बच्चे के को, 5 वर्ष के बच्चों को गैर नैतिक बताया है। क्लियर है? चलिए आगे देखते हैं, जीन पियाजे ने नैतिक विकास को कितने भागों में बांटा है, 2, 3, 4, 5। यहाँ थोड़ा सा डिटेल में हमको देखेंगे कि क्या कैसे है। तो यहाँ उत्तर अगर देखा जाए तो ये है 2 भागों में। जीन पियाजे ने नैतिक विकास को कितने भागों में बांटा है, 2 भागों में बांटा है। इसको देखेंगे आपको प्रायत और नैतिकता और स्वायत्त नैतिकता। यहाँ बहुत सारे जगह मिलेगा कि आपको एक संक्रमण, संक्रमण काल भी कहा जाता है, संक्रमण, संक्रमण काल, कालीन अवस्था उसको भी कहा जाता है। कहीं क्या मिलेगा आपको 3, लेकिन मूल अवस्था जो है आपको 2 ही मिलता है। और वो जो संक्रमण काल वाली जो बात आती है उसको क्या करता है, इसमें से एक वर्ष काट लेता है और इधर से एक बार और जोड़ लेता है, उस संक्रमण काल को मानता है आपको 7 से लेकर 10 तक उसको बना देता है। लेकिन मूल अवस्था जो जीन पियाजे की के अनुसार जो है वो है प्रायत नैतिकता और दूसरा है स्वायत्त नैतिकता। प्रायत नैतिकता ये मानते हैं 2 वर्ष से 8 वर्ष को, और स्वायत्त नैतिकता की अवस्था ये मानते हैं 9 से 11 वर्ष में। ये मूल अवस्था है। कहीं कहीं इस चीज को जो एक चूंकि एक उप अवस्था है, इन दोनों के बीच की अवस्था को संक्रमणकालीन अवस्था माना जाता है। इसलिए मैंने चूंकि यहाँ मैंने नहीं लिखा है लेकिन उस चीज को बताया। अब चलिए देखते हैं प्रायत नैतिकता अवस्था की क्या विशेषता है, उसमें क्या ऐसा होता है। इस अवस्था में को, इस अवस्था को जो ये परायत नैतिकता की अवस्था है, इसको नैतिक वास्तविकता की अवस्था तथा दबाव की नैतिकता की अवस्था, इसको इसका दो नाम है, नैतिक वास्तविकता की अवस्था और दबाव की नैतिकता की अवस्था भी कहा जाता है। इसमें बड़ों को नियम का स्रोत, यानी इसमें बच्चे जो है होते हैं उनको लगता है कि बड़े जो बोल दिए यही नियम है, यही सत्य है, वो यानी बड़ों को नियम का स्रोत बच्चे इसमें मानते हैं और बड़ों की बात मानना अच्छी आदत समझते हैं और उनकी अवहेलना क्या बुरी आदत समझते हैं। किन कौन सी अवस्था में, 2 वर्ष से 8 वर्ष की अवस्था जो प्रायत नैतिकता की अवस्था होती है उसमें। और कार्य का परिणाम महत्वपूर्ण है, इरादे नहीं। इसमें बच्चे को अगर किसी चीज का रिजल्ट हो जाता है वो, वो ज्यादा अच्छा मानते हैं, इरादों को ज्यादा वो जजमेंटल नहीं होते हैं इसमें ज्यादा, वो बस रिजल्ट आ गया है उसके पीछे क्या है क्या नहीं है उस वो ज्यादा प्राथमिकता इस अवस्था में रहती है। आगे देखते हैं स्वायत्त नैतिकता की अवस्था जो है ये 9 वर्ष से लेकर 11 वर्ष तक है और इसमें बच्चे स्वतंत्र रूप से सोचने और तर्क करने में लग जाते हैं। इसमें बच्चे क्या है, 9 से 11 बच्चे में क्या कहता है, स्वतंत्र रूप से सोचने लगते हैं, तर्क करने लगते हैं। कार्य का इरादा इसमें महत्वपूर्ण हो जाता है, परिणाम नहीं। क्योंकि ऊपर वाले में था कि यहाँ परिणाम महत्वपूर्ण था, इरादा नहीं, लेकिन स्वायत्त नैतिकता में इरादा महत्वपूर्ण हो जाता है, परिणाम नहीं।
नियम परिवर्तनशील है, यह सोच हो जाती है। और इसमें क्या था, इसमें कि जो बड़े लोग बता दिए इस वाले में वो सही है, लेकिन यहाँ क्या है, यहाँ बच्चों को समझ में आना है कि नियम अलग अलग चीजें हैं, अलग अलग चीजों का तथ्य है, नियम परिवर्तनशील है, जो गार्जियन कह दिया, बड़े लोग कह दिए, वो सत्य है, ऐसा नहीं है। यानी यूं कहें कि तर्कशील हो जाते हैं बच्चे। इस काल को सहयोग की नैतिकता का काल भी कहा जाता है। इसको क्या कहा जाता है? सहयोग की नैतिकता का काल कहा जाता है। और प्रायत वालों को क्या कहा जाता है? नैतिक वास्तविकता की अवस्था और दबाव की नैतिकता की अवस्था कहा जाता है। और दूसरे वाले को स्वायत्त नैतिकता वालों को क्या कहा जाता है? सहयोग की नैतिकता का काल कहा जाता है। आइए आगे देखते हैं कोहलबर्ग के अनुसार, कोहलबर्ग पे हम चर्चा करेंगे। कोहलबर्ग के अनुसार सही और गलत के बारे में निर्णय लेने में शामिल चिंतन प्रक्रिया को कहा जाता है। यानी कोहलबर्ग के अकॉर्डिंगली आपको सही और गलत के बारे में डिसीजन लेने में शामिल जो चिंतन प्रक्रिया होती है उसको क्या कहा जाता है? नैतिक तर्कना, मौलिक तर्कना, सामाजिक दृष्टिकोण, मनोवैज्ञानिक विकास। इसको कहा जाता है आपको ए, नैतिक तर्कना। सही और गलत में इसमें नैतिकता का कहीं ना कहीं समावेश हो जाता है, ये सही है वो गलत है। इस पे निर्णय लेने के लिए जो चिंतन प्रक्रिया होती है उसको कोहलबर्ग के अनुसार क्या कहा जाता है? उसको आपको कोहलबर्ग के अनुसार नैतिक तर्कना कहा जाता है। चलिए आगे देखते हैं। अब लॉरेंस कोहलबर्ग, कोहलबर्ग का नाम आया तो थोड़ा जान लेते हैं उनके बारे में। लॉरेंस कोहलबर्ग उनका पूरा नाम है और उनका जन्म जो है 25 अक्टूबर 1927 को हुआ था और 19 जनवरी उन्नीस सौ सतासी को उनका देहांत हो गया था। यह एक अमेरिकी मनोवैज्ञानिक थे और ये आपको नैतिक विकास की अवस्था का सिद्धांत इन्होंने दिया था। क्लियर है? और इनका जो सिद्धांत था ये संशोधित सिद्धांत था किसका? जीन पियाजे का आपको संशोधित सिद्धांत था और उससे प्रभावित सिद्धांत था। उन्होंने भी नैतिक विकास का सिद्धांत दिया था और इन्होंने नैतिक विकास की अवस्था का सिद्धांत, यहाँ अवस्था उन्होंने वर्ड जोड़ के कहा है, लेकिन ये संशोधित सिद्धांत था किसका? जीन पियाजे का। चलिए आगे बढ़ते हैं, देखते हैं क्या है कोहलबर्ग के नैतिक विकास के सिद्धांत को और क्या कहा जाता है। नैतिक विकास का सिद्धांत है कोहलबर्ग का, इसका एक और नाम है, उसको क्या कहते हैं? सामाजिक सिद्धांत, अवस्था सिद्धांत, सांस्कृतिक सिद्धांत, और चूंकि दो बार सांस्कृतिक हो गया है इसको आप, आप ऑप्सेट कर लेंगे। उपरोक्त में से कोई नहीं, उपरोक्त में से एक से अधिक। तो कहा जाता है आपको बी, अवस्था का सिद्धांत। यानी कोहलबर्ग ने जो नैतिकता का सिद्धांत दिया है उसे उन्होंने अवस्था का सिद्धांत माना है। उसका नाम उन्होंने उसको दूसरे नाम से यानी अवस्था के सिद्धांत भी उसको कहा जाता है। अगर पूछ देता है कि अवस्था का सिद्धांत किस का प्रतिपादन किसने किया है, तो ऐसा दिमाग में नहीं रहना है कि कोहलबर्ग तो नैतिकता का सिद्धांत दिया था। नैतिकता के सिद्धांत को ही हम अवस्था का सिद्धांत कहते हैं और वहां आंसर हम क्या लगाएंगे? कोहलबर्ग। चलिए आगे बढ़ते हैं, देखते हैं क्या है। कोहलबर्ग ने नैतिक विकास सिद्धांत को कितने अवस्था में बांटा है? दो, तीन, पांच, छह। तो उत्तर देख लेते हैं क्या है। नैतिक कोहलबर्ग ने नैतिक विकास सिद्धांत सिद्धांत को आपको छह में बांटा है। और इसमें ध्यान देने की बात है कि तीन जो है ना मूल अवस्था है और तीन मूल अवस्था है और सब तीनों की दो दो उप अवस्था है। तो अगर देखा जाए तो तीन गुना दो यानी छह हो जाता है, तो छह आंसर है। अगर कहीं छह नहीं दिया रहे, तीन दिया रहे तो आप तीन मानेंगे, चूंकि यहाँ तीन दिया है लेकिन छह भी है, तो अवस्था उनकी अगर मिलाई जाती है तो छह बन जाती है। क्लियर है? चलिए आगे इसको थोड़ा डिटेल देख लेते हैं। आइए देखते हैं कोहलबर्ग ने नैतिक विकास सिद्धांत की अवस्था जो माना, पहला माना पूर्व परंपरागत, दूसरा परंपरागत और तीसरा उत्तर परंपरागत। जैसे मैंने कहा था कि सबकी दो दो आपको उप अवस्था है। क्या है? तो पहला पूर्व परंपरागत अवस्था जो है उसका पहला क्या है? आज्ञा और दंड की अवस्था, दूसरा अहंकार की अवस्था और दूसरा जो है कोई परंपरागत अवस्था है, इसकी उप अवस्था है प्रशंसा की अवस्था, सामाजिक व्यवस्था के प्रति सम्मान की अवस्था और तीसरा आपको उत्तर परंपरागत अवस्था की उप अवस्था जो है सामाजिक समझौते की अवस्था और सार्वभौमिक सिद्धांत की अवस्था। ये आपको नैतिक विकास के सिद्धांत हैं किसके? कोहलबर्ग के। क्लियर है? चलिए आगे देखते हैं। कोहलबर्ग के अनुसार छात्रों में नैतिकता का विकास जन्मजात नहीं बल्कि डैश द्वारा होता है। किसके अनुसार? कोहलबर्ग के अनुसार। क्या कहा है उन्होंने कि छात्रों में नैतिकता का जो विकास होता है वो जन्मजात नहीं होता है बल्कि किसके द्वारा होता है? समाज के द्वारा, परिवार के द्वारा, संस्कृति, शिक्षक, इनमें से कोई नहीं। किसके द्वारा होता है? तो समाज के द्वारा होता है। कोहलबर्ग कहते हैं कि जो नैतिकता का विकास बच्चों में होता है वो जन्मजात नहीं होता है, वो समाज के द्वारा ही मिलता है। जैसे हमने आपको जीन पियाजे के में भी नैतिकता का सिद्धांत देखा था, वहां देखा था कि वो किससे जुड़ा रहता है, वो वातावरण से जुड़ा रहता है। वही बात यहाँ इन्होंने इसको थोड़ा सा और संवर्धित कर दिया है। और देखिए यहाँ देखिए कोहलबर्ग का सिद्धांत तो है जीन पियाजे के सिद्धांत से प्रभावित था, यूं कहें कि संशोधित था, जो मैंने पहले बात बताई थी वही। आइए आगे देखते हैं। नैतिक दुविधा या नैतिक तर्कना को किस मनोवैज्ञानिक ने प्रतिपादित किया? यहाँ देख लीजिए, नैतिक दुविधा और नैतिक तर्कना को किस मनोवैज्ञानिक ने आपको प्रतिपादित किया? जीन पियाजे, क्रो एंड क्रो, कोहलबर्ग, एरिक्सन। तो इसको प्रतिपादित आपको कोहलबर्ग ने किया था। यहाँ ध्यान रखिएगा, नैतिक दुविधा और नैतिक तर्कना। क्लियर है? चलिए अगला है, कोहलबर्ग के अनुसार किस अवस्था में नैतिकता बाह्य कारकों द्वारा निर्धारित होता है? कोहलबर्ग के अनुसार, माने कोहलबर्ग के अनुसार किस अवस्था में नैतिकता बाह्य कारक द्वारा निर्धारित होता है? पूर्व पारंपरिक, पश्चात पारंपरिक, पारंपरिक अवस्था, प्रशंसा की अवस्था, जो हम लोगों ने अभी देखे थे तीन बाई टू यानी छह अवस्थाएं जो हमने देखा था, उसी के बारे में पूछता है कौन सी अवस्था में बाह्य कारकों द्वारा निर्धारित होता है। तो यहाँ उत्तर यह पूर्व पारंपरिक अवस्था में बच्चों का जो नैतिकता है वो बाह्य कारकों द्वारा निर्धारित होता है। तो ये थे इस सात नंबर सेट में प्रश्न। हमने यहाँ कंप्लीट कर लिया यूनिट थ्री को, और हम कल आपको अगला वीडियो जो लेके आएंगे वो होगा आपको यूनिट चार होगा। यूनिट चार, पाँच, छः, सात, आठ में बहुत ज्यादा अलग अलग वीडियो नहीं आएंगे, सब तीन तीन दो दो वीडियो में खत्म हो जाएंगे। तो इस चीज के लिए चिंतित होने की जरूरत नहीं है कि परीक्षा हो सकता है पंद्रह तारीख के करीब हो जाए और हमारा अभी भी सारा यूनिट खत्म नहीं हुआ है। मैं जान और इंटेंशनली एक भी प्रश्नों को छोड़ना नहीं है, इसलिए मैं वीडियो को लेके एक एक दिन के अंतराल पे लेके आता हूं। अब मैं लगातार आपको वीडियो मिलेंगे और जल्दी यूनिट आठ तक समाप्त हो जाएगा। तब तक के लिए अब आप ख्याल रखिए अपना। जय हिंद।